नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। ऐसा मानते हैं कि शरद पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी इस धरती का भ्रमण करती है और देखती है कि कौन भक्त तन मन से मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए रात्रि भर जागरण करते हैं और माता लक्ष्मी का ध्यान भी करते हैं। जो लोग शरद पूर्णिमा के दिन रात्रि जागरण करके माता लक्ष्मी की ध्यान करते हैं, मंत्र जाप करते हैं, पाठ करते हैं, उनके जीवन में धन की वर्षा निश्चित रूप से होती है। ऐसा खुद माँ लक्ष्मी का कहना है शास्त्रों के अनुसार। ऐसे में शरद पूर्णिमा की रात आपको एक खास उपाय करना है, जिस उपाय से आपके जीवन में गरीबी सदा के लिए दूर हो जाएगी और धन भी आपके जीवन में आना शुरू हो जाएगा। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे शरद पूर्णिमा की रात डाल दे दीपक में यह दो रुपये की चीज़, गरीबी से मिल जाएगी मुक्ति। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। शरद पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी अपने वाहन उल्लू पर सवार होकर धरती पर आती है और देखती है कौन सा भक्त उनकी भक्ति में लीन है। इसलिए माना जाता है कि जो भक्त शरद पूर्णिमा तिथि को रात में जाकर मां लक्ष्मी की भव्य उपासना करता है, उस पर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसती है। इस दिन सच्चे मन और श्रद्धा से मां लक्ष्मी की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। जिनकी कुंडली में धन का कोई योग ना हो, इस दिन की पूजा से प्रसन्न होकर मां लक्ष्मी उन्हें भी धन धान से संपन्न कर देती है। शरद पूर्णिमा काफी महत्वपूर्ण तिथि है। इस तिथि को शरद ऋतु का आरंभ होता है। इस दिन चंद्रमा संपूर्ण और सोलह कलाओं से युक्त होता है। इस दिन चंद्रमा से अमृत की वर्षा होती है, जो धन, प्रेम और सेहत तीनों देती है। प्रेम और कलाओं से परिपूर्ण होने का कारण श्री कृष्ण ने इसी दिन महारास रचाया था। इस दिन विशेष प्रयोग करके बेहतरीन सेहत, अपार धन और खूब सारा धन पाया जा सकता है। इसलिए इस दिन आपको ये उपाय निश्चित रूप से करना चाहिए। शरद पूर्णिमा का बहुत ही सस्ता और सरल उपाय जो आपको अवश्य करना चाहिए। इस उपाय के अनुसार आपको चार लौंग लेनी है, इसके साथ एक लाल कपड़ा लेना है। इसके बाद महालक्ष्मी और कुबेर जी को ध्यान में रखकर घर के पूजा घर में बैठकर देसी घी की जोत जलानी है और फिर दो लौंग के जोड़े को इस दीपक में डाल देना है। बची हुई दो लौंग को लाल कपड़े में बांधकर सच्ची श्रद्धा से उसे मां लक्ष्मी का रूप मानकर अपने तिजोरी में रख देना है। बस आपको केवल यही करना है, कोई मंत्र नहीं, कोई तंत्र नहीं। ऐसा करने से मात्र कुछ ही दिनों में आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएगी। सबसे महत्वपूर्ण तो यह है कि कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी।
आपके पास इतना पैसा आएगा कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको दो बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक तो यह कि उपाय करते समय आपको इसके बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए और दूसरा यह है कि मन में उपाय के प्रति सच्ची श्रद्धा रखनी चाहिए। कोई भी उपाय करते हैं तो आपको उसके प्रति एक अच्छी निष्ठा, एक अच्छी श्रद्धा होनी चाहिए, तभी आपका उपाय काम करता है। दूसरा, जब भी आप कोई उपाय करते हैं तो उसे, उस उपाय को आपको किसी को भी बताना नहीं चाहिए, तभी आपका ये उपाय काम करता है। इसलिए शरद पूर्णिमा का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना बहुत ही आसान हो जाता है। अगर आप कुछ खास उपाय करते हैं, जो उपाय मैंने आपको बताए हैं, ये उपाय आप करके देखिए, निश्चित रूप से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी और सारा कष्ट भी आपका दूर होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन उपाय को करके अपने जीवन में धन की वर्षा करवा सकते हैं और कर्ज से मुक्ति पा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।